कराइए उनको।
तो लगता है मतलब बिल्कुल जिसको भड़वागिरी कहते हैं वो हो रही है।
अच्छा अच्छा आइए फिर।
देश जानना चाहता है कि गुजरात चुनाव में क्या होगा और दिल्ली के एमसीडी चुनाव में क्या होगा। ये सबसे बड़ी क्यूरियोसिटी है। दूसरी बड़ी क्यूरियोसिटी है कि रवीश कुमार का क्या होगा। एनडीटीवी इंडिया को Adani ग्रुप ने खरीद लिया है, प्रणय राय राधिका राय का इस्तीफा हो गया है, अब रवीश का क्या होगा, ये बड़ा क्यूरियोसिटी है, इस पर भी मैं बात करूंगा। लेकिन सबसे बड़ी खबर जो मेरे लिए है वो है आपकी जिंदगी। सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा देकर कहा है कि वैक्सीन की वजह से हो रही मौतों के लिए सरकार जिम्मेदार नहीं है। आए दिन वीडियो आ रहे हैं, लोग चलते फिरते गिर जा रहे हैं, नाचते गाते गिर जा रहे हैं, मर जा रहे हैं। सवाल है कि क्या ये वैक्सीन का साइड इफेक्ट है, इसकी जांच तो हो। सोचिए, जो सरकार आपको मजबूर कर रही थी, जो ऑफिस मजबूर कर रहा था, वो सरकार कह रही कि लोगों ने मर्जी से वैक्सीन लगवाए हैं, जहाज नहीं चढ़ सकते थे, दूसरे राज्य में नहीं जा सकते थे, वैक्सीन सर्टिफिकेट नहीं है, और अब सरकार पाला बदल रही है। तो सोचिए, सरकार नोटबंदी हो, वैक्सीनेशन हो, सब पर पाला बदलती है, कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है, क्योंकि टीवी अखबार उससे सवाल नहीं पूछता है। अगर यही कोई दूसरी सरकार होती और इस तरह के हलफनामे आते तो सोचिए क्या होता। और सुप्रीम कोर्ट सवाल न पूछ ले, इसलिए जजों के वीडियो वायरल हो रहे हैं, मर्जी से बने उनके संबंध के वीडियो वायरल करके उनको ग्रिप में लिया जा रहा है। इसी तरह से सुप्रीम कोर्ट के जो पिछले चीफ जस्टिस थे गगोई, उनका भी एक महिला के साथ संबंध जग जाहिर किया गया, बाद में उस महिला पर भी कार्रवाई नहीं हुई, जज साहब पर भी कार्रवाई नहीं हुई, लेकिन राम मंदिर का फैसला आ गया, राफेल पर मामला सेटल हो गया और जज साहब भी RAJYASabha चले गए। तो फिलहाल देश ऐसे चल रहा है। वो तमाम बड़ी खबरें जो आपके लिए जरूरी है वो मैं लेकर आया हूं। नमस्कार, मैं SHambhu KUMar SINGH और आप देख रहे हैं नेशनल दस्तक। गुजरात और एमसीडी पर लास्ट में बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा देकर सरकार ने कहा है कि जो मौतें हो रही हैं उसके लिए वैक्सीनेशन जिम्मेदार है कि नहीं, इसको हम नहीं मानते हैं, और अगर जिम्मेदार भी है तो मुझे इससे कोई मतलब नहीं, सरकार की गारंटी नहीं है। लोग मर्जी से वैक्सीन ले रहे थे, ये सरकार का बयान है सुप्रीम कोर्ट में। वहीं सरकार ने नकेल कस दिया है। वो चाहती है, किरण रिजिजू चाहते हैं कि किसी भी कीमत पर जजों की भर्ती कोलेजियम सिस्टम से ना हो, जुडिशियल कमीशन बने। संविधान में कहीं भी प्रावधान नहीं, ये अच्छी बात है, लेकिन ये भी तब किया जा रहा है जब जजों ने अपने थोड़े अकड़ दिखाई है। कोलेजियम सिस्टम तो खत्म होना चाहिए, लेकिन मैं फिर कह रहा हूं, न सरकार कोलेजियम सिस्टम लाएगी न जज मानने वाले हैं, दोनों सेटल हो जाएंगे। वीडियो भी आ रहा है अब जजों का, वीडियो लीक हो रहा है एमएमएस, और जैसे जैसे चंद्रचूड़, डीवाई चंद्रचूड़ जो है नकेल कसेंगे, सरकार उधर से नकेल कसेगी। फिलहाल जुडिशियल कमीशन तो आना चाहिए, कोलेजियम सिस्टम खत्म होना चाहिए, ताकि काफी संख्या में ईमानदार जज जो हैं और मेरिट वाले जज जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में आए। तो मैं उसके पक्ष में हूं, चाहे सरकार की मंशा कुछ भी हो, अगर ये होता है तो ऐतिहासिक फैसला होगा।
CONGRESS BJP ने आज तक जातिवाद, संप्रदायवाद को बढ़ावा दिया और सारी संवैधानिक संस्थाओं को तहस नहस कर दिया। लोग सवाल पूछ रहे हैं बहुजन पत्रकार से। मीना कोटवाल ने राहुल गांधी का इंटरव्यू किया है और आर के रानी ने पूछा है, कोलेजियम सिस्टम से जज बनेंगे, लेटरल एंट्री से आईएएस आईपीएस, बाकी नौकरियाँ ठेके संविदा पर, स्वास्थ्य और शिक्षा के निजी हाथों में देना, ईवीएम एससी एसटी पद में बैकलॉग रखना। ये सारे सवाल मीना कोटवाल ने नहीं पूछा राहुल गांधी से, इसलिए लोग बहुजन समाज के लोग नाराज है और उनको अब कह रहे हैं कि वो पूछ बनी हुई है CONGRESS की। इस तरह के लोग आरोप लगा रहे हैं। मैं फिर भी कह रहा हूं, कम से कम बहुजन पत्रकारिता तो करने लगा है। अब तो आदत सी हो गई। सोचिए, अमीश देवगन को एक बार फिर से कहा भड़वा, मोन्टाज में आपने सुना होगा। तो लगातार टेलीविजन पर अब एंकरों को गाली दिया जा रहा है। आपको पता है गुजरात में जनता के खिलाफ मीडिया है, BJP मीडिया के दम पर दिल्ली और गुजरात में चुनाव लड़ रही है। यकीन जानिए दोनों जगह मामला टाइट है। दिल्ली में एमसीडी में तो कम से कम आम आदमी पार्टी लीड लेती हुई दिख रही है, तगड़े वाली फाइट दे रही है, BJP सख्ते में है। सोचिए दस साल तो मनमोहन सिंह रह के गए थे, इतनी ज्यादा किरकिरी तो मनमोहन सिंह की भी नहीं थी जितनी किरकिरी BJP के आठवें साल में हो रही है। और गुजरात में भी बहुत टफ मामला है, साम दाम दंड भेद और मीडिया के बावजूद भी जनता बहुत नाराज है। और हमारी रुचि इस खबर में है, पिछले पंद्रह दिन से रतलाम जेल में बंद भीम आर्मी और जैस के क्रांतिकारी गोपाल बघेला, डॉक्टर आनंद राय, डॉक्टर अभय ओहरी के ओहरी पर कब रिहाई होगी? बहुजनों को गिरफ्तार किया जा रहा है। सोचिए, रवीश कुमार ने अपना ब्लॉग शुरू कर दिया। फिलहाल तो उन्होंने नौकरी छोड़ देंगे इसकी बात नहीं कही है। वैसे भी एनडीटीवी में तेईस घंटा तो वही चलता था जो BJP चाहती है, सवर्ण चाहते हैं। रवीश कुमार ने कभी गैर सवर्ण को पत्रकार भी नहीं बनाया है। उनका थोड़ा बहुत शो होता था, लेकिन हिंदू मुस्लिम पर आपको प्रो मुस्लिम दिखेंगे, दलित एट्रोसिटी पर वो प्रो दलित दिखेंगे, लेकिन जब एससी एसटी ओबीसी माइनॉरिटी के हक अधिकार की बात होती है, रवीश ने कभी कोई बड़ा ट्वीट नहीं किया है। तो खैर रवीश, मैं चाहता हूं कि उनकी आवाज दबी रहे, बनी रहे, दबे नहीं। तो फिलहाल वो यूट्यूब उन्होंने अपना शुरू कर लिया है। उससे हम यूट्यूबर्स को क्या फायदा होगा कि विश्वसनीयता बढ़ेगी। अब और बहुजन समाज के लोग जो एनडीटीवी के चक्कर में फंसे हुए थे वो यूट्यूब पर आएंगे। चलिए, ऋषभ पंत नाम में सब कुछ रखा है। ऋषभ पंत को लगातार ढोया जा रहा है और उसके चक्कर में बहुजन संजू सैमसन का कैरियर बर्बाद हो रहा है। ये है जातिवाद। सरकार ने कहा कि कोविड वैक्सीन के चलते होने वाली मौतों के लिए उसे जिम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता, यह तो लोगों की मर्जी है। फिर modi जी आए और हमारे पास कुछ भी नहीं। सोचिए, ये मैडम एक साधु हैं, ये कह रहे हैं कि पहले हमारे पास तक्षशिला था, नालंदा था और विक्रमशिला था। इन मैडम को पता नहीं कि वो सम्राट अशोक का दौर था, मौर्यगुप्त का दौर था और उसको यहाँ के मनुवादियों ने जला दिया। और उसके बाद आजादी के बाद एएमयू, जामिया, जेएनयू भी बना, उसको भी BJP ने आके खत्म कर दिया।
रूबिका लियाकत कह रही है कि पुनर्विनाम लग गया है। रूबिका लियाकत का खुद का चैनल सातवें नंबर पर है टीआरपी में, लेकिन देखिए क्या होता है। और ये वो एमएमएस जारी हो रहा है, जज साहब का एक एमएमएस जारी हुआ है, कुछ लोग कह रहे हैं ब्यूरोक्रेट्स का है, तो कोलेजियम का दबाव बन रहा है सुप्रीम कोर्ट पर, तो सुप्रीम कोर्ट के जजों के वीडियो भी आ, क्लिप भी जारी हो रहे हैं। इसी तरह जस्टिस गगोई के साथ हुआ था, एक महिला ने आरोप लगाया था, हुआ कुछ नहीं। modi सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा देकर कहा है कि देश में अगर कोविड वैक्सीन के साइड इफेक्ट से मौत हो रही है तो उसके लिए कोई जिम्मेदार नहीं है। अरे जांच तो करवा लो। तो सोचिए, चाइना में तो आंदोलन चल रहा है, प्रदर्शन चल रहा है, आज चैनलों में सामाजिक विविधता नहीं है, हिंदू सवर्ण जातियों का दबदबा है, दिलीप मंडल ने कहा, इसलिए ज्यादा चिंतित मत होइए रवीश के लिए। मुकबधिर बच्चों के किडनैप और गैंगरेप मामले में राजस्थान में लगातार लोग धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, शैलेश मोसुलपुरिया ने। और गुजरात पांच सालों में राजनीतिक दलों को मिला एक सौ चौहत्तर करोड़ का चंदा, एक सौ तिरसठ करोड़ अकेले BJP को, एडीआर की रिपोर्ट है। मुझे गलत करने पर मजबूर मत करो, इधर जाओ, सुधर जाओ। सोचिए, खेसारी लाल जो कि ओबीसी कम्युनिटी से हैं, यादव कम्युनिटी से हैं, लगातार उनको टारगेट किया जा रहा है और टारगेट किया जा रहा है जाति के नाम पर। सोचिए, वो हिंदू हैं, भक्ति का गाना गाते हैं, तो अभी बेचारे की जाति आ रही आ रही। मैं फिर कह रहा हूं, एससी एसटी ओबीसी माइनॉरिटी के साथ जातिवाद तब होता है जब वो सफल होता है। और सबसे शानदार तस्वीर है तमिलनाडु के मुख्यमंत्री साहब का, और उनके साथ हैं पी विल्सन। इनको उन्होंने अपना वकील नियुक्त किया है डीएमके ने सोशल जस्टिस की लड़ाई को। पी विल्सन साहब ने ही ओबीसी के लड़ाई लड़ी थी नीट में रिजर्वेशन का, और करुणानिधि और कलैगनार को याद कीजिए। और सोचिए, एडीआर के एक सौ तिरसठ करोड़ का चंदा, ये भी बड़ी खबर है। तो BJP के पास कितना संसाधन है। और जेल में बंद सबसे ज्यादा बहुजन है, जो गरीब है, लाचार है, बेबस है। सुप्रीम कोर्ट के जजों के सामने जब से द्रौपदी मुर्मू, राष्ट्रपति महिमा द्रौपदी मुर्मू ने सवाल उठाया है, तेजस्वी ने इस सवाल को उठाया है और ये वायरल हो रहा है। शहर के पीएम उगल रहे हैं जाली नोट, कानपुर की खबर है, नोटबंदी का साइड इफेक्ट है। कल तक थैंक यू चल रहा था, आज कह दिया कि हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं है। सोचिए, कल तक thank you vaccine Modi ji free में वैक्सीन दे रहे थे, क्या मौत का वैक्सीन बांट रहे थे? अब कह रहे हैं हम जो वैक्सीन दिए उससे मौत हो रही है, उसके लिए हम जिम्मेदार नहीं है। और डोनाल्ड ट्रंप के पीछे पड़ा तो एलन मस्क ने ट्विटर खरीद लिया, रवीश के लिए एनडीटीवी खरीद लिया। गुजरात के बड़ोदरा में एटीएस की एक फैक्ट्री में भारी मात्रा में केमिकल मिला है, माना जा रहा है कि ड्रग्स का कारोबार था। सोशल मीडिया पर यह वायरल हो रहा है, एक राजपूत पुलिस अधिकारी है जो बस में टिकट नहीं ले रहा है, वीडियो देखिए। और इस वक्त कार्यपालिका, न्यायपालिका और विधायिका में पतन की होड़ मची है। एक आईपीएस, आईएएस के बाद जज साहब भी इच्छाओं की भेंट चढ़ गए। वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। तो सोचिए, वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है, लेकिन लोग कह रहे हैं कि यह संबंध जो है वो सहमति से बना है, इसमें किसी को क्या आपत्ति है।
खैर, वैक्सीन से हुई मौत के लिए सरकार जिम्मेदार नहीं है। वैक्सीन लोगों ने अपनी मर्जी से लगवाई है, कोई कानूनी बाध्यता नहीं है। तो ये सोशल मीडिया पर। और रवीश के इस्तीफा अभी नहीं हुआ है। रवीश कहाँ जाएंगे? ट्विटर पर आएंगे, फेसबुक पर आएंगे, देखते हैं कि अब वो कम से कम बहुजनों की बात खुल के करते हैं कि नहीं। और वैक्सीन के नाम पर वोट मांगे, वाहवाही लूटी, बड़े बड़े पोस्टर्स बनाए, लेकिन अब कह रहे हैं कि हमें उससे कोई मतलब नहीं है। और तारी बैन के खिलाफ बिहार में बड़ा प्रदर्शन हुआ है। और ये देखिए, तकरीबन ढाई साल बाद दिल्ली में पुलिस ने दिल्ली में तबलीगी मरकज को, सोचिए, कोरोना के लिए तबलीगी जमात को निर्दोष बताया गया था, जांच में कुछ नहीं मिला, अब उनको चाबी सौंप दी गई है। टीवी अखबार वाले माफी मांगेंगे। वैक्सीन आई तो ऐसे माहौल बनाया गया कि जो न लगवाए वो देशद्रोही है। दफ्तरों ने कहा बिना वैक्सीन लगवाए नहीं आना है, और अब कह रहे हैं कि कोई मतलब नहीं है। गुजरात चुनाव क्रिकेटर रविंद्र जडेजा के पिता ने कहा है कि CONGRESS को वोट दीजिए, BJP को वोट मत दीजिए, और कोरोना वैक्सीन लगवाने के लिए मौत के लिए सरकार जिम्मेदार नहीं है। तो ये सबसे बड़ी खबर है जो मैं आपको बता रहा हूं, और ये मेरी चिंता है। रवीश कुमार यूट्यूब पर आ जाएंगे, उनके लिए नौकरी की कोई कमी नहीं है। बहुजन समाज को अपना बहुजन चैनल मजबूत करना चाहिए। और इसी कड़ी में 6 दिसंबर 7 दिसंबर को रामलीला मैदान में बड़ी बैठक है, तो उसमें भी आप आ सकते हैं। वहीं दिल्ली में और गुजरात चुनाव में मैं फिर कह रहा हूं, BJP पहली बार फंसती दिख रही है। और अगर 2024 से पहले गुजरात चुनाव में जिस तरह का माहौल है, यकीन मानिए जनता बहुत नाराज है और BJP BJP सबसे ज्यादा मीडिया का सहारा ले रही है। साम दाम दंड भेद सब चल रहा है, उसके पास पैसा है, संसाधन है, पन्ना प्रमुख है। BJP को हराया जा सकता है विपक्षी पार्टी अगर कमर कस ले तो, जैसे अखिलेश अभी घर घर घूम रहे हैं। खैर, टीवी अखबार में भले न दिखे, लेकिन ग्राउंड पर CONGRESS वाले और आम आदमी पार्टी वाले बहुत सक्रिय हैं। दिल्ली एमसीडी चुनाव में जो लोगों का ओपिनियन है वो आम आदमी पार्टी के पक्ष में जाता हुआ दिख रहा है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि वैक्सीन क्या सरकार नहीं कह रही थी कि वैक्सीन लगवाओ? क्या जबरदस्ती नहीं थी? क्या ऑफिस वाले नहीं कह रहे थे? क्या एयरपोर्ट पर जांच नहीं हो रही थी? क्या स्टेशन पर जांच नहीं हो रही थी? और अब सरकार हलफनामा देके कह रही है कि अगर वैक्सीन के लिए हम जिम्मेदार नहीं है, मौत होती है तो जांच तो करवाइए। और जजों के अब एमएमएस वायरल हो रहे हैं, तो कोलेजियम सिस्टम को लेकर जजों पर दबाव बढ़ रहा है। सरकार भी साम दाम दंड भेद अपना रही है, लेकिन बहुजन समाज कोलेजियम के खिलाफ है। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।